तो आज मैंने अपनी कम्युनिटी के साथ शेयर किया कि 2024 में मैं मोस्ट ऑफ पोर्टफोलियो जो अपना cryptocurrency का है वो न्यू कॉइन्स में रखना चाहूँगा और कुछ पुराने कॉइन्स भी मैं अपने पोर्टफोलियो में रखूँगा। मैं यहाँ पे अच्छे बड़े प्रॉफिट के लिए आया हूँ, नॉट लैगिंग गेन्स के लिए। और यहाँ पे जो ज़्यादातर कॉइन टॉप परफॉर्मर होंगे अगले बुल रन में, या तो वो अभी इनिशियल स्टेज पे हैं या तो आने वाले टाइम में आएंगे। तो आज की वीडियो होने वाली है काफ़ी ज़्यादा एक्साइटिंग, बिकॉज तीन कॉइन मैं ऐसे आपको बताने वाला हूँ जो बाकी मार्केट को आउट परफॉर्म करने वाले हैं 2024-25 के बुल रन में। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। और यहाँ पे हमने एक कॉइन, अ, डिस्कस किया है अपनी कम्युनिटी के साथ जो अपने मैक्रो ट्रेंड लाइन को टच कर रहा है। और यहाँ से देख सकते हैं आप, इस ट्रेंड लाइन से जब भी हमने देखा है यहाँ पे हमें अच्छा खासा पंप देखने को मिला है। और ऐसे ही तीनों कॉइन्स बहुत ज़बरदस्त पैटर्न भी बना रहे हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो एक और चीज़ जो काफ़ी इंपॉर्टेंट अभी मार्केट में चल रही है वो ये चल रही है कि एम ई एक्स सी और गेट आई ओ के ऊपर काफ़ी ज़्यादा फड चल रहा है। गेट आई ओ के ऊपर फड इसलिए चल रहा है क्योंकि ऐसा माना जा रहा है कि गेट आई ओ के जो सी ई ओ है उनको अरेस्ट कर लिया गया है, बट एम ई एक्स सी के ऊपर जो फड चल रहा है वो कुछ इन्फ्लुएंसर्स के थ्रू हो रहा है जिन्होंने अपने मीम कॉइन्स निकाले और अपने मीम कॉइन्स एम ई एक्स सी पे डाल दिए और वहाँ पे जो मैनिपुलेशन हो रही है वो एम ई एक्स सी का नाम ले रहे हैं उसके लिए। तो आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, अगर आप दोनों ही एक्सचेंजेस पे अपने फंड्स रखते हो तो बिना किसी से पूछे बिना कुछ सोचे आप यहाँ पे फंड्स अपने विड्रॉ कर सकते हो। हो सकता है ये सिर्फ फंड भी हो, बट यहाँ पे आपकी थोड़ी बहुत डॉलर्स में गैस फीस लगेगी अपने टोकन्स को सेव करने में, but still it is a good option कि आप अपने टोकन सेव करें। देखिए, किसी भी के ऊपर ट्रस्ट करने से अच्छा है आप अपने फंड्स को सेव करने की कोशिश करें। गेट आई ओ से मैं अपने फंड्स निकाल चुका हूँ, एम ई एक्स सी मैंने कभी यूज़ ही नहीं किया है और मैं पहले भी ऐसे स्टेप्स ले चुका हूँ। ऑल्दो कभी ऐसा कुछ हुआ नहीं कि कोई एक्सचेंज बंद हो गया हो, बट स्टिल हमेशा सेफ रहना सही है। और कोई भी इन्फ्लुएंसर अगर आपको ये बोलता है कि गेट आई ओ से फंड निकाल के BYBIT पर डाल लो या गेट आई ओ से फंड निकाल के बिटगेट पर डाल लो, मेरे लिंक से डाल लो, तो वो सिर्फ आपको गुमराह करने की कोशिश कर रहा है। तो ये तो हमने कर ली कुछ इंपॉर्टेंट बातें। अब बात करते हैं आज की वीडियो की जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों की जो आपको ध्यान में रखनी है before investing in these altcoins. उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो कर दीजिएगा लाइक, जिससे हमें मिलता है मोटिवेशन और सपोर्ट ऐसी डेली वीडियोस बनाने के लिए। और आपको भी डेली ऐसा कंटेंट मिलता रहता है जो आपके काफ़ी काम आ सकता है आपकी cryptocurrency ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट जर्नी में। साथ ही साथ अगर आप वीडियो के लिंक में जाते हैं तो वहाँ पर आपको मिलेगा हमारे telegram चैनल का लिंक, हमारे प्रो चैनल की डिटेल और साथ ही साथ हमारे twitter का लिंक भी। twitter पे आप मुझे फॉलो करें ना करें, बट आपको twitter पे होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि मोस्ट ऑफ आपकी रिसर्च twitter से ही हो जाती है। तो चालू करते हैं आज की वीडियो को। यहाँ पे हमने देखा 2019 की मार्केट को अगर हम देखते हैं, हिस्टोरिकल स्क्रीनशॉट देखते हैं, तो ये चीज़ मैं काफ़ी बार डिस्कस कर चुका हूँ आपसे कि ज़्यादातर ऐसा होता है कि जो पहले के कॉइन्स होते हैं वो इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते हैं, बट कुछ कॉइन्स ऐसे होते हैं जो नए होते हैं मार्केट में और वो ज़बरदस्त तरीके से परफॉर्म करते हैं। तो ऐसा इस बार भी होने वाला है। लास्ट बुल रन में हमने देखा पॉलीगॉन को, और पॉलीगॉन ने भी बहुत ज़बरदस्त गेन दिया। अगर हम मैक्सिमम टाइम फ्रेम में चीज़ों को देखते हैं तो पॉलीगॉन ने पॉइंट जीरो वन सेंट से टू पॉइंट एट डॉलर्स तक की रैली दी आफ्टर एक्सचेंज लिस्टिंग। हम बात नहीं कर रहे हैं इनिशियल एक्सचेंज ऑफरिंग की, हम बात कर रहे हैं लिस्टिंग की, क्योंकि हम लिस्टिंग पे खरीदने वाले हैं चीज़ों को। तो यहाँ से पॉइंट जीरो वन सेंट से अगर आप काउंट करते हैं पॉलीगॉन का गेन ऑल टाइम हाई तक, तो ढाई सौ गुना का रिटर्न था। और साथ ही साथ आप देखते हैं अगर SOLANA को, SOLANA भी एक काफ़ी टॉप परफॉर्मिंग एसेट रहा।
अपने टाइम का, तो दो डॉलर से एक, एक डेढ़ डॉलर से यहाँ तक भी हमें दो सौ ढाई सौ एक्स के गेन मिले, यानी कि कैपिटल हो गई दो ढाई सौ गुना। ऑब्वियसली जिन्होंने एक्सचेंज लिस्टिंग में इसे खरीदा था उनको ज़्यादा फ़ायदा हुआ। अगर आप एवलांच की बात करते हैं तो तीन डॉलर से एवलांच भी हमें सौ डॉलर तक जाता देखा, थर्टी फोर्टी एक्स भी गेन काफ़ी होता है। और अब बात करते हैं हम कार्डेनो की अगर, तो कार्डेनो ने भी ज़बरदस्त गेन दिया, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हंड्रेड एक्स का ही गेन आप समझ सकते हैं कि कार्डेनो ने भी दिया अपने ऑल टाइम हाई तक। बट एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि इनमें से अब ये जो कॉइन्स है इसमें मैं पॉलीगॉन होल्ड करता हूँ, SOLANA में मैं एंट्रीज बिल्ड कर रहा हूँ, एवलांच पे मैं बुलिश हूँ, कार्डेनो में नहीं खरीदता हूँ। बट यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है दोस्त कि यहाँ पे ये कॉइन्स अब इस तरीके से दोबारा नहीं परफॉर्म करेंगे। Instead of repeating this pump, ये पंप ज़रूर करेंगे, ये बाउंसिंग बॉल्स की तरह है। आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है। हो सकता है कि एवलांच एक नया ऑल टाइम हाई बनाए, हो सकता है कि SOLANA एक नया ऑल टाइम हाई बनाए, पॉलीगॉन भी ऑल टाइम हाई बनाने की तरफ चल रहा है। बट यहाँ पे आपको जो ऐसी रैली है जो हमें स्टार्टिंग में देखने को मिली वो नए कॉइन्स में ही मिलेगी। तो यहाँ पे तीन नए कॉइन्स मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। मैं बात करने वाला हूँ इनकी हाइप की। और यहाँ पे सबसे पहला कॉइन जो हम डिस्कस करेंगे एप्टोस। एप्टोस पर मैं काफ़ी टाइम से बुलिश था, काफ़ी टाइम से हमने वीडियो नहीं बनाई एप्टोस पे। एप्टोस का चार्ट भी मैं आपसे एंड में डिस्कस करूँगा। बहुत अमेजिंग पैटर्न यहाँ पे बन रहे हैं। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो BINANCE लैब्स और कॉइनबेस जैसे वेंचर्स की पार्टनरशिप भी है। यहाँ पे तीनों ही कॉइन्स में एक बहुत बड़ा फंड है, वो मैं क्लियर करना चाहूँगा आज, ताकि आपको थोड़ी सी समझ रहे मार्केट में रहते हुए कि इन चीज़ों से आपको कैसे डील करना है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे सिर्फ 19% सप्लाई इनकी अनलॉक्ड है, उसकी बात करेंगे। एप्टोस की बात करें अगर तो लेयर वन ब्लॉकचेन है जैसे कि इथीरियम है और मूव लैंग्वेज पे चल रही है जो कि रस्ट लैंग्वेज से बनी है, जो कि SOLANA की लैंग्वेज थी। तो नई लैंग्वेज है, इकोसिस्टम काफ़ी अच्छा है, ग्रोइंग है, यहाँ पे बहुत बड़ी बड़ी पार्टनरशिप्स भी हैं एप्टोस की और इनकी टीम काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम कर रही है अपने प्रोजेक्ट पे। अगर आप देखेंगे तो रिसेंटली गूगल क्लाउड से पार्टनरशिप होती हुई दिखी। और यूनिटी, अगर आप वेब स्टोर जाते हैं, asset store, Unity web three asset store पे जाते हैं तो यहाँ पे आपको सोल्यूशंस में आपको इम्यूटेबल एक्स, टेजोस जैसी ब्लॉकचेन पुरानी भी मिलेंगी और नई ब्लॉकचेन एप्टोस जैसी भी मिल रही हैं। So it is a big deal. Unity gaming store के बारे में मैंने काफ़ी बार बात करी है। मैं च-, अ, मुझे ऐसा लगता है कि metaverse और प्ले टू अर्न जो है वो काफ़ी ज़्यादा, अ, पोटेंशियल रखता है आने वाले टाइम में, तो इस पर आपको थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए। तीनों ही जेम्स अभी नहीं भी खरीदोगे, अगर ध्यान भी रखोगे, देखो मौका देती रहेगी market, this is not the bull run. हम हमेशा बात करते हैं कि 2024 में बुल रन आएगा, 25 में बुल रन आएगा, तो उसकी तैयारी हम यहाँ पे कर रहे हैं। तो एप्टोस की बात करें तो एप्टोस का एक टोकन अनलॉक होने वाला है। जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो उसके सीधा सीधा तेरह घंटे के अंदर, पर टोकन अनलॉक को समझने की जरूरत है दोस्त। यहाँ पे आप देखोगे तो 40 मिलियन डॉलर के टोकन अनलॉक हो रहे हैं और टोटल मार्केट कैप जो है वो एप्टोस की काफ़ी काफ़ी अच्छी है। अ, देख लेते हैं एक बार कितनी चल रही है, one point seven million, one point seven billion dollar की चल रही है। तो यहाँ पे one point three four billion dollar हो जाएगी, ज़्यादा फर्क नहीं आने वाला है। तो यहाँ पे एप्टोस का चार्ट मैं एंड में डिस्कस करने वाला हूँ, तो वीडियो के एंड में जरूर बनाना। उसके बाद जो एक कॉइन है जो मैं डिस्कस कर रहा हूँ वो है आर्बिट्रम में एक लेयर टू सोल्यूशन है, जैसे कि पॉलीगॉन MATIC है। नया है कंपैरेटिवली, इनने काफ़ी अच्छा एयर ड्रॉप भी दिया अपनी कम्युनिटी को, जिसकी वजह से इसके बारे में काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव सेंटिमेंट्स मार्केट में हैं। यहाँ पे भी काफ़ी बड़े बड़े फंड्स एंड बैकर्स का पैसा लगा हुआ है, जैसे कि कॉइन बेस वेंचर्स, और इनको काफ़ी ज़्यादा अडॉप्शन मिल रही है। अगर आप देखेंगे तो इनके, अगर आप ट्विटर पर जाते हैं तो यहाँ डेली अपडेट्स आपको देखने को मिल रही है कि कौन से प्रोजेक्ट आर्बिट्रम पे लॉन्च हो रहे हैं। जो इनका टी वी एल है, टी वी एल बहुत अच्छी तरीके से ग्रो हो रहा है। सबसे फास्टिंग फास्टेस्ट टी वी एल जो है, एक्टिव यूज़र्स भी अगर आप देखेंगे तो सबसे फास्टेस्ट ग्रो हो रहे हैं। टी वी एल देखेंगे तो भी एक पीक पे है टी वी एल। उसके अलावा अगर आप एक्टिव यूज़र्स को हटा देते हैं यहाँ से, सिर्फ टी वी एल फीस भी देखते हैं तो फीस भी अच्छी जनरेट कर रहे हैं और काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं। इनफ्लोज देखते हैं अगर तो इनफ्लोज भी काफ़ी अच्छे हैं इनकी ब्लॉकचेन के अंदर। So it is a big big deal. मुझे ऐसा लगता है कि काफ़ी अच्छा परफॉर्म ये कर सकता है, जैसा कि हमने पास्ट में देखा एप्टोस से, जैसे कि हमने पास्ट में देखा एवैक्स से, SOLANA से, पॉलीगॉन से। और तीनों ही कॉइन में एक चीज़ हमेशा ध्यान रखनी है आपको, अगर आप लॉन्ग टर्म होल्डर हो और तीनों ही कॉइन्स को लॉन्ग टर्म होल्ड करने वाले हो तो instead of leaving your money in the market आप प्रॉफिट बुक करके प्रॉफिट होल्ड करो, क्योंकि ये cryptocurrency मार्केट है दोस्त। यहाँ पे एक बैड न्यूज़ 80% का डंप भी ले आती है और एक अच्छी हाइप 50 टू 60% का पंप भी ले आती है। और आप कभी भी देखेंगे तो मार्केट क्रैश जल्दी होती है, पंप होने में ज़्यादा टाइम लगता है। अभी हम बुल रन में नहीं है तो एक ही स्ट्रैटेजी मैं यूज़ कर रहा हूँ हर कॉइन के लिए, that is hold your profits. Her coin में तो नहीं करता हूँ मैं होल्ड योर प्रॉफिट्स, बट ये तीनों कॉइन्स मैं अगले बुल रन के लिए रखना चाहता हूँ। और मुझे ऐसा लगता है कि जब पास्ट में हमने कार्डानो जैसी ब्लॉकचेन को अगर हम मार्केट कैप वाइज देखते हैं दोस्त, ठीक है, कार्डानो का एक बहुत <laughs> बहुत क्रेजी चीज़ मुझे ये लगती है कि इकोसिस्टम अभी भी बहुत छोटा है। तो जब कोई इकोसिस्टम नहीं था, जब कुछ नहीं था, तो कार्डानो ने हंड्रेड बिलियन डॉलर की मार्केट कैप को क्लेम कर लिया। एवैक्स को देखें तो एवैक्स ने कितनी मार्केट कैप क्लेम कर ली वो भी हम देखना चाहेंगे। थर्टी बिलियन डॉलर की मार्केट कैप एवैक्स ने क्लेम कर ली थी। SOLANA को अगर हम देखें तो SOLANA ने भी लगभग लगभग seventy to seventy five billion dollars की मार्केट कैप क्लेम कर ली थी। एट्टी बिलियन डॉलर यहाँ पे हम देख सकते हैं। और पॉलीगॉन ने अभी ऐसा नहीं किया है। तो यहाँ पे हमें ऐसा लगता है कि ये कॉइन्स इतना ज़्यादा पोटेंशियल रखते हैं कि ये भी thirty, forty, fifty billion dollar की मार्केट कैप को ईजिली टेस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने टोकन अनलॉक की बात कर ली है। टोकन अनलॉक हमेशा ही बियरिश नहीं होता। जब मार्केट का एक अच्छा सेंटिमेंट होता है तो वहाँ टोकन अनलॉक को जो डिप्स होती हैं टोकन अनलॉक की वो खरीदी चली जाती हैं और वो उस हिसाब का डिप नहीं आता। अगर आप ये सारे ही कॉइन्स देखेंगे तो इनकी भी जो सप्लाई थी वो टोटली इनटू मार्केट नहीं थी। जब ये पंप्स आए काफ़ी कम सप्लाई इनकी मार्केट में थी, उसके बाद अनलॉक भी हुई। पर जो इन्वेस्टर होते हैं, इनिशियल इन्वेस्टर होते हैं, वो भी वेल्स हैं और उन लोगों को पता होता है कि कहाँ पे उन्हें प्रॉफिट बुक करना है। तो छोटे प्रॉफिट के लिए वेल्स काम नहीं करती। अब चलते हैं थर्ड कॉइन के बारे में बात करते हैं, जिसका चार्ट मैंने आपसे शेयर किया वो था ऑप्टिमिज्म। ऑप्टिमिज्म भी एक लेयर टू ब्लॉकचेन है आर्बिट्रम की तरह ही, और इसकी मार्केट कैप अगर आप देखेंगे तो नाइन वन एट मिलियन है। अभी रिसेंटली मैं इसके बारे में काफ़ी ज़्यादा फट था, बट यहाँ पे काफ़ी अच्छी न्यूज़ भी है। अगर आप देखेंगे तो इनका एक अपग्रेड भी आ रहा है, बेडरॉक मिशन कंट्रोल, ठीक है। तो बेडरॉक अपग्रेड अपग्रेड आ रहा है, इनके नेटवर्क का अपग्रेड होगा, ज़्यादा अच्छा नेटवर्क इनका परफॉर्म करेगा इसके बाद। और साथ ही साथ यहाँ ओपी के टोकन अनलॉक का भी बहुत ज़्यादा फट चल रहा था, तो मैंने अभी यहाँ पे टोकन अनलॉक्स डॉट आई ओ पे आके देखा, token unlock token dot unlocks dot app, यहाँ पे आके आप सर्च कर सकते हैं ऑप्टिमिज्म को, आपको पता लगेगा अगला अनलॉक कब है।
तो यहाँ पे हम देख रहे हैं ऑप्टिमिज्म को अगला अनलॉक जो है इसका वो 34 मिलियन डॉलर का है, 27 दिन बाद है। तो जो बड़ा अनलॉक था वो तो यहाँ पे हो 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 चुका है, ऐसा हमें दिख रहा है, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा सप्लाई मार्केट में इसकी भी नहीं है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग नेगेटिव भी हैं। कई लोग ये भी डाल रहे हैं कि आगे भी टोकन अनलॉक है। अगर आपको कुछ ऐसा दिखता है कि आगे टोकन अनलॉक है तो वो आर्टिकल या फिर वो सोर्स मेरे साथ ज़रूर शेयर करिए, क्योंकि मुझे जो अनलॉक दिख रहा है वो forty million dollar, thirty four million dollar का दिख रहा है और वो भी सत्ताईस दिन बाद दिख रहा है। और यहाँ ऑप्टिमिज्म काफ़ी अच्छी स्पेस पे आ गया और ऑप्टिमिज्म को काफ़ी अच्छी मैं बोलूँगा अडॉप्शन भी देखने को मिल रही है, क्योंकि यहाँ पे कॉइन बेस ने जो अपनी लेयर टू ब्लॉकचेन निकाली है जिसका नाम है बेस, वो ऑप्टिमिज्म की टेक्नोलॉजी यूज़ करके निकाली है। तो दिस प्रूव्स कि ऑप्टिमिज्म की टेक्नोलॉजी काफ़ी काफ़ी अच्छी है। अब चलते हैं तीनों के चार्ट पर, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। पहले हम देखेंगे ऑप्टिमिज्म के चार्ट को वन वीक टाइम फ्रेम में हम इसे देख रहे हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं हमेशा ट्रेंड लाइन पर बहुत ज़्यादा फोकस करता हूँ। आप यहाँ पे देखेंगे तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन है, जहाँ जहाँ मैं मार्क कर रहा हूँ वहाँ वहाँ से इस ट्रेंड लाइन ने अपनी पावर दिखाई है और ज़बरदस्त पंप हमें देखने को मिले हैं। हम अगर नोटिस करें कि कितना कितना पंप हमें यहाँ पे देखने को मिला है, तो 465% का पंप, 400% का पंप एक बार देखने को मिला है। अगर आप होल्ड प्रॉफिट पर काम कर रहे हैं तो आपके लिए तो बहुत अच्छा पंप रहा है। 121% का पंप यहाँ पे एक और बार हमें देखने को मिला इस, इस, इस ट्रेंड लाइन बाउंस से, और उसके बाद हमें 259% का बाउंस देखने को मिला। आज की डेट में अगर हम ओपी के प्राइस को देखेंगे तो यहाँ से बाउंस हो रहा है। वीकली टाइम फ्रेम में अगर आप देखते हैं, वन डे टाइम फ्रेम में अगर आप देखते हैं तो भी यहाँ पे ऐसे चांसेस बन रहे हैं कि यहाँ से बाउंस हो जाएगा। अगर यहाँ से बाउंस नहीं होता ऑप्टिमिज्म तो ऑब्वियसली प्राइस काफ़ी नीचे जा सकता है, जैसे कि 86 सेंट्स। तो यहाँ पे पूरी एंट्री मत बनाइए अगर आप प्लान कर रहे हैं ऑप्टिमिज्म एंट्री बनाने की। यहाँ पे चाइना की जो न्यूज़ है वो पुश इन ज़रूर करेगी। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि दोबारा हमने टैप किया है, ठीक है। वन डे टाइम फ्रेम में हमें थोड़ा सा उठता हुआ दिख रहा है, फोर आवर टाइम फ्रेम में भी यहाँ डबल बॉटम बनता दिख रहा है, पर double bottom cup and handle ये सब बहुत जल्दी फेल होते हैं। तो ऐसा मैंने अपने एक्सपीरियंस से देखा है कि पैटर्न्स पे तो सिर्फ हम ट्रेड नहीं कर सकते, जैसे कि अभी हेड एंड शोल्डर पैटर्न काफ़ी लोगों ने ट्रेड कर रखा है बिटकॉइन का, और उसका टारगेट बनता है बाईस हज़ार तक का। तो अगर वो प्ले आउट भी होता तो मुझे नहीं लगता वो पूरा टारगेट दे पाएगा। तो इस ट्रेंड लाइन को कभी भी इग्नोर नहीं करना चाहिए। इस एक ट्रेंड लाइन के थ्रू मैंने रेंडर को मल्टीपल टाइम्स ट्रेड किया है। अब यहाँ पे देखने वाली बात होगी कि यहाँ से बाउंस होता ही नहीं होता। एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार बाउंस यहाँ से अगर हो रखा है तो पांचवी बार भी चांसेस बन जाते हैं बाउंस होने के, बट नहीं बनता तो ऑब्वियसली एक बड़ा डंप देखने को मिल सकता है। और अगर आप यहाँ पे भी एक ट्रेंड लाइन खींचते हैं, अगर आप यहाँ पे भी एक ट्रेंड लाइन कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं दोस्त, तो हो सकता है कि यहाँ से यहाँ तक का पंप भी हमें 3.35 डॉलर्स तक का ओपी में देखने को मिल जाए अगर बिटकॉइन बुलिश हो जाता है। तीनों कॉइन्स को ध्यान रखिए, जब भी आपको ब्रेकआउट देखने को मिले अपनी स्ट्रैटेजी पे काम करिए। स्ट्रैटेजी यही रखिए कि आप प्रॉफिट बुक करें। अब बात करते हैं ऑप्टिमिज्म की, तो ऑप्टिमिज्म की हमने बात कर ली, अब बात करेंगे हम एप्टोस की। तो एप्टोस में ये जो हमने ट्रेंड लाइन बनाई है, अभी तो हम इसको वैलिड नहीं मान सकते क्योंकि दो ही टेस्ट हुए हैं इस ट्रेंड लाइन पे। आप देख सकते हैं तीन चार बार कोई अगर ट्रेंड लाइन टेस्ट होती है तो हम उसको सही मानते हैं, बट यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो दो ही बार टेस्ट हुआ है। और यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपको बताना चाहूँगा, वन आवर टाइम फ्रेम में अगर आप देखते हैं चीज़ को या हम फोर आवर टाइम फ्रेम में देखते हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट एक इंटरेस्टिंग चीज़ मुझे देखने को मिल रही है चार्ट में जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो यहाँ पे फोर आवर टाइम फ्रेम में आप देख सकते हैं कि we are moving in a range. जब लास्ट टाइम एप्टोस ने रेंज में मूव किया था तो उसके बाद एक काफ़ी बड़ा मूव एप्टोस में हमें देखने को मिला था। यहाँ पे ब्रेकआउट देने की कोशिश कर रहा है इस रेंज को एप्टोस, थोड़ा सा और ऊपर कर लेंगे तो ब्रेकआउट पे ही है ऑलमोस्ट। तो यहाँ से अगर एप्टोस ब्रेक हो जाता है तो अच्छा खासा टारगेट आपको देखने को मिल सकता है। और यहाँ पे भी मेरी एक ही स्ट्रैटेजी है कि जब भी मौका मिले दोस्त, 2024 में क्या होगा, 25 में क्या होगा, उसके लिए आप आज अपने पैसे को फंसा के ना रखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि इस अगर मार्केट में हमें पंप देखने को मिलता है जो कि हाई चांसेस है, क्योंकि बिटकॉइन ने अभी तक वो पंप नहीं दिया है जो एक प्री हार्विंग पंप होता है और उसके बाद एक मैसिव डंप भी होता है। तो I am expecting that हो सकता है थोड़ा सा रिट्रेस करके फिर दे ये पंप, मैं बोलूँगा कि बिटकॉइन, और उसके बाद फिर हमें देखने को मिलेगी ऑल्ट सीजन अच्छी खासी रैली जो हमें जनवरी में देखने को मिली। वहाँ पे हमने काफ़ी प्रॉफिट बुक किया। एप्टोस में तो ज़बरदस्त प्रॉफिट हमने बुक किया था, इस बार भी हम एप्टोस को इग्नोर नहीं करेंगे। काफ़ी सारी रैलीज आएंगी, काफ़ी सारे नैरेटिव आएंगे, बट वहाँ पे आपको अपनी स्ट्रॉन्ग चॉइस ज़रूर बना के रखनी है कि किन कॉइन्स में आपकी स्ट्रॉन्ग चॉइस है। ये तीनों ही कॉइन्स आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छा पोटेंशियल रखते हैं। तीन में से दो भी कॉइन बहुत अच्छे परफॉर्म करेंगे तो आपकी कैपिटल बहुत मैसिव तरीके से ग्रो हो जाएगी। और आप काम कर रहे हैं अगर होल्ड योर प्रॉफिट स्ट्रैटेजी पे, तो जो एक कॉइन ग्रो नहीं होगा उसमें भी आपने रिस्क काफ़ी अच्छे से मैनेज किया। अब थर्ड कॉइन की बात करें आर्बिट्रम की, तो आर्बिट्रम में भी आप देख सकते हैं साइडवेज रेंज है जिसको तोड़ने की कोशिश आर्बिट्रम कर रहा है। हो सकता है आज ना तोड़ पाए, पर तोड़ देगा तो अच्छा खासा पंप हमें यहाँ पे देखने को मिल सकता है। बट आपको एडवाइस यही है कि कहीं भी एंट्री पूरी ना ले, थर्टी परसेंट फंड से एंट्री ले जितने का आपको लेना है, ताकि आप दोनों साइड प्ले करते हैं। थर्टी परसेंट फंड से फ़ायदा क्या होता है एंट्री लेने का, ये मैं आपको आज समझा देता हूँ। काफ़ी लोग पूछते हैं, शायद लोगों को नहीं आता समझ। तो देखिए, प्रोबेबिलिटीज़ पे काम होता है मार्केट में, राइट। प्रोबेबिलिटी होती है ऊपर जाने की भी और नीचे जाने की भी। चार्ट जो होता है वो प्रोबेबिलिटी हमें बताता है, राइट। तो आपने यहाँ पे एंट्री ले ली, फॉर एग्जांपल एप्टोस पे हम बात करें या फिर आर्बिट्रम पे बात कर लेते हैं। अगर हम आपने यहाँ पे एंट्री ली 1.22 पे, तो दो, दो चांसेस हैं ना, ऑब्वियसली चीज़ ऊपर भी जा सकती है, नीचे भी जा सकती है। और ऊपर जाएगी तो आपको ये होगा कि आपने थर्टी परसेंट पे एंट्री ली और थर्टी परसेंट पे आपने फ़ायदा उठाया, ठीक है, थर्टी परसेंट के ऊपर फ़ायदा कमाया, तो आप फ़ायदे में हो गए। अगर आपका जो एंट्री थी वो गलत हो जाती है और इस तरीके का मूव आपको देखने को मिलता है, रेंज लोज हम टेस्ट करते हैं और, और नीचे की तरफ अगर बाई चांस की बात है आर्बिट्रम चले जाता है और मार्केट टर्न ले लेती है नीचे, तो आप नीचे भी विनिंग साइड में हैं, क्योंकि आपके पास आपकी सेवेंटी परसेंट कैपिटल है और उसमें आप एंट्री बना के प्राइस को एवरेज कर सकते हैं। आप कभी भी लूजिंग साइड पे नहीं होते। ऑब्वियसली आपको अपनी रिसर्च करना बहुत ज़रूरी है दोनों ही चीज़ों में। एक तो आपको फंडामेंटल रिसर्च करना ज़रूरी है और आप अगर टेक्निकल्स का भी यूज़ करते हैं एंट्री लेते हुए तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है। तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना मत भूलना। तीनों ही कॉइन पे पूरा फोकस आपका होना चाहिए, ज़रूरी नहीं है आप आज के आज ही पैसा लगाएं, बट अगर आप अपनी लिस्ट में रखेंगे इसको और मौका मिलते ही एक अच्छी एंट्री बनाएंगे तो तीनों ही जगह आपको ज़बरदस्त प्रॉफिट होगा। ये तीनों ही कॉइन्स मैं अपनी लिस्ट में रख रहा हूँ। पास्ट में हमने काफ़ी बड़े बड़े गेन्स देखे हैं और अगर आने वाले टाइम में अगर आप ऐसे गेन पकड़ना चाहते हो तो आपको नए कॉइन में ही फोकस करना चाहिए। मिलेंगे दोबारा नई वीडियो, नई कंटेंट और नई अर्निंग अपॉर्चुनिटीज के साथ ब्लॉग ब्लॉग पे। मैं हूं आपका होस्ट लक्ष्मण। ध्यान रखिएगा, डिस्क्रिप्शन में मैंने टेलीग्राम का लिंक दे रखा है, वहाँ ज़रूर ज्वाइन करिए और साथ ही साथ ट्विटर पे फॉलो करना मत भूलेगा। वीडियो को लाइक आई होप आपने कर दिया होगा। चैनल को अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो आपको ऐसा डेली वैल्यूएबल कंटेंट मिलेगा ही मिलेगा। तो मिलते हैं दोबारा, ध्यान रखिएगा दोस्तों।